So our next characteristic of leadership is intelligence, यानी हमारे लीडर को ज़हीन होना चाहिए। अब ज़हानत के ऊपर भी बहुत सी रिसर्चेज हैं। कुछ रिसर्चेज ये कहती हैं कि ज़हानत जो है वो जेनेटिकली आपके अंदर आएगी, और ये है, इसको हम नेचर फिनोमेना कहते हैं। कुछ Intelligence ऐसी है जो सीखी भी जाती है। बहुत सी ऐसी रिसर्चेज में हमने मुख्तलिफ लेवल्स के आईक्यू के लोग लिए या एक ही लेवल के आईक्यू के लोग लिए, और फिर हमने उनको मुख्तलिफ एनवायरनमेंट में रखा और हमने देखा कि जहाँ ज़्यादा इंटरेक्टिव एनवायरनमेंट था वहाँ बच्चों की Intelligence दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा बढ़ गई। जहाँ बच्चा ज़हीन था लेकिन एनवायरनमेंट इंटरेक्टिव नहीं था, एक्सपोजर कम था, कम चीज़ों से वास्ता पड़ा, कम लोगों से वास्ता पड़ा, कम बातें सुनने को मिली, तो उसका Intelligence लेवल कम हो गया। तो अब Intelligence लीडरशिप की तो एक बहुत बड़ी क्वालिटी है। यहाँ आपको डिसीजन मेकिंग करनी होती है, आपको सिचुएशन एनालिसिस करना होता है, और आपको कॉग्निटिवली बहुत से फंक्शन जो हैं वो दूसरों के मुकाबले में ब्रिस्कली तेज़ी से करने होते हैं ताकि आप लीड कर सकें। और जो लीडर्स हैं वो तो ज़ाहिर है डिफरेंट उनको ऐसी एक्टिविटीज़ उनके सामने आती रहती हैं या सिचुएशंस आती हैं जिनको उनको रिजॉल्व करना है। तो हम कहते हैं कि जी leaders should possess extraordinary intelligence. दूसरों के मुकाबले में एटलीस्ट लीडर्स की ज़हानत ज़्यादा होती है। This is evidence by the ability to quickly analyse a situation. यानी एक तो सबसे पहले वो ये करेंगे, अगर कोई ज़हीन है तो वो सिचुएशन का एनालिसिस बड़ी जल्दी कर लेगा, हो क्या रहा है, क्या हुआ है, क्या बात हुई है। Then quickly analyse the situation and analyse possible outcomes. अब वो देखेगा जो कुछ हो रहा है इसके नताइज क्या निकल सकते हैं, कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, और फिर उसके बाद रीच अ लॉजिकल कंक्लूजन। अगर ये नतीजा निकलने वाला है तो मुझे क्या करना है, and organise a plan of action. यानी वो चारों स्टेप्स जो हम बोल रहे हैं वो लीडरशिप के लिए ज़रूरी हैं कि आप सिचुएशन को एनालाइज करेंगे, उसके नताइज के बारे में फौरी तौर पर आप इमेजिन करेंगे, फिर आप अपने लिए एक्शन प्लान चुनेंगे कि क्या करना है और उन नताइज को रिएक्ट करेंगे। अब ये जो थिंकिंग प्रोसेस है, चूँकि ये बड़ी तेज़ी से होना है, एटलीस्ट दूसरों के मुकाबले में तेज़ी से होना है, तभी तो आपने लीडर बनना है। तो Intelligence जो है अबव एवरेज होगी तो ही आप एक अच्छे लीडर बन सकते हैं। और हम ये अर्ज़ कर रहे हैं कि हमारे ECEC प्रोग्राम जो हैं वो अर्ली लीडरशिप पैदा करने में हेल्पफुल हैं। आगे आने वाले मॉड्यूल्स में हम आपको बड़ी तफसील के साथ बताएंगे कि ऐसी कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हैं जिससे हम बच्चों के अंदर लीडरशिप डेवलप कर सकते हैं। यानी ऐसा नहीं है कि कोई बच्चा अगर लीडर नहीं है, वो अच्छा फॉलोअर है, तो आप इसको अच्छा लीडर नहीं बना सकते, आप उसको ज़रूर बना सकते हैं।
फिर हम ये देखते हैं कि हमारे लीडर्स के अंदर ability to analyze the situation early, कि भाई जैसे सिचुएशन तो सबके सामने है और उनमें से एक जो है या जो भी जितने भी लीडर्स हैं वो सिचुएशन को दूसरों के मुकाबले में पहले एनालाइज कर लेंगे और वो देखेंगे हो क्या रहा है और किस वजह से हो रहा है, इसके पीछे रीज़न क्या हो सकती है। Then above average intelligence is also apparent as exceptional leaders express creativity while enhancing the make-believe quality of play and act as the generator of new or innovative ideas. तो हम क्या देखते हैं कि जो हमारे एक्स्ट्रॉर्डिनरी इंटेलिजेंट लीडर्स हैं वो एक्सेप्शनली क्रिएटिव हैं। दूसरों के मुकाबले में वो नई नई सिचुएशंस जो है वो खुद पैदा करते हैं during play, during conversation, during any activity. वो खेल रहे होंगे, बॉल से खेल रहे होंगे, तब भी उनको नई नई तरकीबें सूझ रही होंगी। अगर वो खिलौनों से खेल रहे हैं तो वो नया कुछ उसका बना रहे होंगे। बाज़ औक़ात वो किसी तस्वीर को देख के कुछ ऐसी चीज़ इमेजिन कर लेते हैं जो आप नहीं कर सकते। जैसे अगर ब-, ब-, एक ज़हीन बच्चा बादलों को देखता है तो उसमें से शक्लें तलाश करता है, अगर वो कुछ पैटर्न देखता है तो उसमें से कोई तस्वीर बनाने की कोशिश करता है। अगर जैसे जिक्सा वगैरह की जो एक्टिविटीज़ हैं उनके, उनको जितनी जल्दी से एनालाइज करके बनाया जा सकता है, ये सिर्फ इंटेलिजेंट, अ, लीडर्स का काम है। फिर हम ये कहते हैं कि वो इनोवेटिव हैं। देखिए इनो, इनोवेशन या क्रिएटिविटी ये नहीं है कि आप ऐसा कुछ करें जो पहले किसी ने किया ही ना हो, बल्कि क्रिएटिविटी ये है कि दुनिया में जो चीज़ें आपके सामने हैं, जो रिसोर्सेज आपके सामने हैं, हम उनको असेंबल एक नए तरीके से करते हैं, उनको इकट्ठा एक नए तरीके से करते हैं और एक नई चीज़ बन जाती है। ये इनोवेशन है। सो, अपने बच्चों को ऐसा बहुत कुछ करते देखा होगा, वो छोटी आम चीज़ों को एक बड़ी शक्ल दे के कहते हैं जी देखिए मैंने फ़लाँ फ़लाँ चीज़ बनाई है, ये मेरा एक पूरा प्रोसेस है, एक सिलसिला है, मेरी मशीनरी है, इसमें फ़लाँ चीज़ यहाँ से एंटर होगी, इधर जाएगी, फिर यूँ होगा, फिर ये होगा। तो आप हैरान होते हैं कि ऐसा आपने ना करके दिखाया उनको और ना पहले से उनके इल्म में था। तो बच्चे क्रिएटिव हो सकते हैं। जो बच्चे जितना क्रिएटिव होते हैं उतने अच्छे लीडर होते हैं और हम इनको अच्छे लीडर बना सकते हैं ज़्यादा एक्सपोजर से और चैलेंजिंग एक्टिविटीज़ देने से। सो आने वाले मॉड्यूल्स में हम सीखेंगे कि ये चैलेंजेस एक्टिविटीज़ कौन सी हो सकती हैं जिनसे बच्चे अच्छे लीडर बन सकते हैं।